नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने कंप्यूटर को ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इस काम को कैसे करते हैं, यही जानकारी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप नहीं जानते हैं कि कंप्यूटर को ब्लूटूथ स्पीकर से कैसे कनेक्ट किया जाता है तो वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों बिल्कुल मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट जोड़ के और इस स्पीकर को चला के आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि हमको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आप देख पा रहे हैं ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये ब्लूटूथ डोंगल है। सामान्यतः जो कंप्यूटर आता है उसमें ब्लूटूथ नहीं होता है, लेकिन ये मार्केट में लगभग डेढ़ दो सौ रुपये में आता है। जैसे हम इस कंप्यूटर के अंदर लगा देंगे तो हमारा कंप्यूटर ब्लूटूथ इनेबल हो जाएगा, मतलब ब्लूटूथ की सेवा देना शुरू कर देगा। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे हाथ में जो है ब्लूटूथ डोंगल है। जैसे हम इसको यू एस बी पोर्ट में लगा देंगे तो जो हमारा कंप्यूटर है ब्लूटूथ वाला हो जाएगा और ये ब्लूटूथ की सेवा प्रोवाइड करेगा। तो देख पा रहे हैं यहाँ मैंने लगा दिया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ब्लूटूथ लगा दिया हूँ। अब जानते हैं कि आपको क्या क्या काम करना होगा। तो सबसे पहले जो ब्लूटूथ स्पीकर है आप इसको एक बार ऑन कर देना है। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे ऑन बटन है। जैसे मैं इसको ऑन कर दे रहा हूँ तो देख पा रहे हैं ये
Welcome to M C Music World. The Bluetooth device is ready to pair.
तो देख पा रहे हैं दोस्तों ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर ऑन हो चुका है। चलिए अब जानते हैं कि आपको कंप्यूटर में क्या क्या काम करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों स्टार्ट बटन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको ब्लूटूथ लिखना है, बी एल यू ई। जैसे आप ब्लूटूथ लिखेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा ब्लूटूथ एंड अदर डिवाइसेस, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ब्लूटूथ वाला यहाँ विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ब्लूटूथ ऑफ है। तो सबसे पहले हम ब्लूटूथ को ऑन कर देंगे। तो इस पे जैसे एक बार दबाएंगे तो आप देख पा रहे हैं ब्लूटूथ यहाँ पे ऑन हो चुका है। अब ये जो हमारा ब्लूटूथ जो स्पीकर है इसको हमको जोड़ना है। तो यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस सर्च करेंगे। चलिए जानते हैं सर्च कैसे करेंगे। यहाँ पे जो ऐड ब्लूटूथ दिया है इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ ब्लूटूथ जो ऑप्शन आ रहा है इस पर आपको एक बार प्रेस करना है, दबा देना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो हमारा ये ब्लूटूथ जो स्पीकर है इसका जो मॉडल नंबर है W S eight eight seven यहाँ पे आ चुका है। सिंपली इस पर एक बार हम प्रेस कर देंगे तो देख पा रहे हैं कनेक्टिंग लिखा है और फाइनली जो है देख रहे हैं यहाँ पे कनेक्टेड लिखा आ चुका है।
Connected.
हमारा जो ब्लूटूथ स्पीकर है इससे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे डन पे कर देंगे तो दोस्तों ये जो हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है हमारे कंप्यूटर से कनेक्ट हो चुका है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक छोटा सा ऑडियो जो मैंने बना रखा है उसको मैं यहाँ पे आपको चला के दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे this P C पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है इस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे बैंडी कैम, यहाँ पे एक छोटा सा वीडियो है जो मैंने इसको बना रखा है, तो मैं इसको यहाँ पे हल्का सा चला के आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी ये आवाज़ आएगा इसमें।
दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये हमारा जो ब्लूटूथ है स्पीकर है, यहाँ पे काम कर रहा है। मैं फाइनली इसको यहाँ पे बंद कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों यह आसान तरीका है कि आप किस तरह से आप अपने कंप्यूटर को ब्लूटूथ स्पीकर से कैसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको बढ़िया लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक thank you, have a nice day.